Hello friends, welcome to my YouTube channel Basic Electrical. आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है difference between H T and L T line. तो हम सबसे पहले जानेंगे कि HT क्या होता है। HT, HT का मतलब होता है आपका High tension, और इसे हम क्या बोल सकते हैं, और हाई वोल्टेज। ओके, नेक्स्ट हम लोग जान सकते हैं इसका LT का फुल फॉर्म। LT, LT का मतलब क्या होता है, Low tension और लो वोल्टेज। ओके, सो जो आपका टेंशन का मतलब क्या होता है, टेंशन का क्या है, एक फ्रेंच वर्ड्स है, इसका मतलब क्या होता है, वोल्टेज। सो HT मतलब High tension और हाई वोल्टेज। Similar way LT is equal to low tension और लो वोल्टेज। सो नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इसके वोल्टेज रेंज के बारे में। वोल्टेज रेंज, ओके, तो हम वोल्टेज रेंज की हम बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं LT की। Low tension की वोल्टेज रेंज कहाँ तक होती है, up to, up to 1000 volt और 1 किलो वोल्ट तक रेंज होती है इसकी। तो जो LT line होती है आपकी, LT जो सप्लाई होती है वो क्या होती है, दो तरीके की। क्या होती है, एक आपकी सिंगल फेज और दूसरी होती है थ्री फेज। सिंगल फेज और थ्री फेज सप्लाई होती है। तो सिंगल फेज में क्या होता है, 230 वोल्ट और थ्री फेज में 440 वोल्ट और 415 वोल्ट। तो जो सिंगल फेज होता है वो जनरली क्या होता है, 230 वोल्ट होता है, तो वो इंडिया में पर्टिकुलर 230 वोल्ट का यूज़ किया जाता है। लेकिन जहाँ पे रिक्वायर्ड होता है थ्री फेज तो वहाँ थ्री फेज यूज़ करते हैं, तो 440 और 415 वोल्ट होता है। तो अल्टी सप्लाई आपकी कितनी तरह की होगी, दो तरह की सप्लाई होती है। ओके, अल्टी सप्लाई दो तरह की होगी। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं HT के बारे में। HT की वोल्टेज रेंज कितनी होती है, तो नेक्स्ट हम देखते हैं LT के बारे में। ओके, तो एल, LT के बारे में देख लिया हमने, अब देखते हैं HT में वोल्टेज रेंज क्या होगी। तो HT में वोल्टेज रेंज होगी 11 K V, 22 K V, 33 K V are H T lines. So up to 33 kV are HT lines. That is means the greater than 30 uh, means the greater than 33 kV is also called extra high voltage lines. Okay, तो 33 kV तक के हमको बोलते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, HT lines. और 33 kV से अबव होने पे हम इसे क्या बोल रहे हैं, extra high voltage line. And next हम बात करते हैं इसके फॉल्ट के बारे में। तो फॉल्ट हम बात कर लेते हैं LT में। LT में क्या होंगे, मोर फॉल्ट्स होंगे, मोर फॉल्ट्स। क्यों? क्योंकि यह होते हैं इसमें जो भी जितने भी, it is directly connected with the load. So जो वेरिएशन ऑफ लोड होगा, so there is the load, variation of load में क्या होगा, ज़्यादा स्ट्रेस आ जाएगी एंड द कंडक्टर पे ज़्यादा स्ट्रेस होगा तो कंडक्टर बर्न होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। बात कर लेते हैं LT में। अब LT में मोर फॉल्टी फॉल्ट्स होते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं HT में क्या होगा। HT में आपके लेस फॉल्ट्स होगा। क्यों? क्योंकि इसमें आपके क्या होंगे, ये लोड से डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं होता है और LT फॉल्ट्स में लोड से डायरेक्टली कनेक्टेड होता है, तो इसलिए LT lines में मोर फॉल्ट्स होते हैं, HT lines में लेस फॉल्ट्स होते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इंसुलेटर पे। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं इंसुलेटर। तो इंसुलेटर में पहला LT, LT में क्या होंगे, दो तरह के इंसुलेटर होते हैं। कौन कौन सा? तो LT में होंगे आपके पहला small pin type insulator, small pin type insulator. Next होता है shackle type, shackle type insulator. So ये दोनों क्या होते हैं, जो स्मॉल पिन टाइप इंसुलेटर और shackle type insulator, it is an overhead line. Okay, next है आपके HT insulator. HT में कौन सा इंसुलेटर यूज़ करते हैं? तो HT में पार्टिकुलर इंसुलेटर होता है, वो क्या होता है, पिन टाइप और disc type, disc type insulator use करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कंडक्टर पे।
कंडक्टर। तो जो आपके HT लाइंस में होंगे, HT जो आपके लाइन होगी उसमें कौन सा कंडक्टर यूज़ होता है, तो उसमें आपका यूज़ होगा rabbit A C S R conductor. Rabbit A C S R conductor use होगा। इलेवन किलो, इलेवन किलो वोल्ट की इसकी की होती है ये। और साइज ऑफ द कंडक्टर क्या होगा, साइज जो होंगे इसका कंडक्टर का वो क्या होगा, फिफ्टी एम एम स्क्वायर। और जो करंट कैरिंग कैपेसिटी की हम बात कर लेते हैं तो इसकी करंट कैरिंग कैपेसिटी होती है, अ, वन फिफ्टी सेवन एम्पेयर, इसकी करंट कैरिंग कैपेसिटी होती है। नेक्स्ट एक इसमें होते हैं डॉग कंडक्टर होते हैं, HT लाइंस में डॉग कंडक्टर यूज़ होते हैं। तो डॉग कंडक्टर जो बात करते हैं उसकी होती है थर्टी थ्री के वी और इसकी साइज जो होती है आपकी वो होगी आपकी, अ, one hundred M M square. Next है आपका LT line पे इंसुलेटर कौन सा यूज़ होगा, तो LT line में जो आपका पर्टिकुलर इंसुलेटर यूज़ होता है वो होता है squirrel A C S R conductor, जिसकी साइज होगी ट्वेंटी एम एम स्क्वायर और कैपेसिटी होगी एटी नाइन एम्पेयर। दूसरा होता है आपका whistle conductor. Okay, that is the difference. Next difference में हम बात कर लेते हैं, LT line में। जो LT line होती है वो क्या होगी, distributed in star connection, distributed in, in star connection. तो इसमें स्टार कनेक्शन होते हैं तो क्या होगा, स्टार कनेक्शन में आप देखते हैं इस तरह से होता है, आर वाई बी और न्यूट्रल, मतलब थ्री फेज फोर वायर होते हैं। तो LT line में फोर वायर रिक्वायर्ड होती है। हम बात करते हैं HT line में, तो HT line में अब देखिए क्या होगा। HT line में हम बात करते हैं तो HT line में क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूटेड इन डेल्टा, डेल्टा में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। तो इसमें क्या होगा, डेल्टा कनेक्शन आप देखिए ये आर वाई बी, तो डेल्टा में थ्री वायर, तो डेल्टा कनेक्शन में HT लाइन्स में डेल्टा होते हैं, distributed in delta, so it requires three wire, but in the case of L T it requires four wires. Next हम डिस्कस करते हैं आपके जो HT line होंगे, ओके, जो HT line है आपके, हमारे जो पावर स्टेशन है, पावर स्टेशन से ही हमारे सब जनरेट होती है इलेक्ट्रिसिटी, और पावर स्टेशन से वो H T lines, high tension line होगी, वो आपके पोल सब स्टेशन तक आती है। एंड पोल सब स्टेशन से आपके क्या होते हैं, सारे कंज्यूमर्स इससे जुड़े होते हैं, सारे कंज्यूमर यहाँ आपके इससे कनेक्टेड होते हैं जो यूज़र्स हैं। तो जो आपके पावर स्टेशन से पोल के बीच में कनेक्शन है, पावर स्टेशन से पोल सब स्टेशन के बीच जो कनेक्शन है वो क्या हो गया आपके HT line. और जो पोल सब स्टेशन से आपके हाउस और कंज्यूमर तक जो कनेक्टेड है वो क्या होंगे, LT line.